आधुनिक विज्ञान और आधुनिक चिकित्सा में एक रुज्ञान है कि वे मन, चेतना और दिमाग को इस तरह पहचानते हैं, कि मन को दिमाग की गतिविधी माना जाता है, चेतना को मन की गतिविधी माना जाता है, और उनका रासायनिक उपचार करके उन्हें रासायनिक रूप से बदला जाता है और ये भी कि खुशहाली दिमाग की अच्छी केमिस्ट्री है उची चेतना भी दिमाग की अच्छी केमिस्ट्री है दुख दिमाग की बुरी केमिस्ट्री है इसके लिए कोई जिम्मेदार नहीं है लेकिन इसे बहतर बनाने के लिए हमें इसकी केमिस्ट्री को बदलना होगा अब योग विज्ञान के अनुसार दिमाग, मन और चेतना तीन अलग-अलग चीज़े हैं लेकिन वे एक खास स्तर पर संबंधित हैं तो मैं सद्गुरु जी से यह जानना चाहता हूँ कि दिमाग, मन और चेतना कि क्या प्रकृती है और हम दिमाग और मन में फसे बिना उनका उचित तरीके से कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं और उस चिकित्सा मॉडल के बारे में भी जो दिमाग की केमेस्ट्री से जादा चेतना पर जोर देता हो योग विग्यान में दिमाग जैसा कुछ नहीं होता दिमाग सिर्फ शरीर है जैसे दिल है, जैसे जिगर है वैसे ही दिमाग है ये भी बश शरीर है मुझे लगता है कि दिमाग को बहुत ज्यादा बढ़ा चड़ा कर इसलिए प्रस्तुत किया जा रहा है क्योंकि जैसा कि मैंने सुबह भी कहा था हमारी शिक्षा प्रणालियां पूरी तरह से तर्क पर आधारित हो गई है हमें लगता है कि तर्क ही सब कुछ है अब मैं इसे बहुत ही कम शब्दों में कहने की कोशिश करूँगा जब किसी बहुत ही जटल चीज को कम शब्दों में कहा जाता है तो उसमें कुछ कमिया रह जाती है अगर आपको कमी नजर आए तो मुझे बताना वरना ठीक है तो योग विज्ञान के अनुसार मन के सोला हिस्से है और ये सोला हिस्से चार श्रेणियों में आते हैं पहली है बुद्धी बुद्धी मतलब तर्क मैं आपसे पूछता हूँ आपको बुद्धी तेज चाहिए या मंद आप सब चुनिये मैं आपको आशिरवात देने वाला हूँ आपको तेज चाहिए तो बुद्धी एक चाकू की तरह है चाकू का इस्तमाल चीजों के दो टुकडे करने के लिए होता है यही बुद्धी की प्रकृती है आप जो भी देंगे वो उसके दो टुकडे करेगी पूरा आधुनिक विज्ञान मनुश्य की बुद्धी से पैदा हुआ है इसलिए सारा काम चीरफार से होता है अगर आप एक व्यज्ञानिक को फूल देंगे तो वो इसके टुकडे करके देखेंगे अगर आप इसके टुकडे करके देखेंगे तो आपको फूल के बारे में कई जानकारियां ज़रूर मिल जाएंगी पर आपको उसके बाद फूल नहीं मिलेगा अगर अब आपको कुछ वाकए जानना है मान लीजे आपको आपकी मा के बारे में जानना है क्रेपया उनके टुकडे मत करना ये ऐसे काम नहीं करता क्यूंकि जो चीज आप चीरफार से जान सकते हैं वो जीवन का बहुत एक पहलू है आप जीवन को चीरफार से नहीं जान सकते सिर्फ बहुत slit चीजों की चीर फाढ़ की जा सकती है पर अब हम हर चीज जानने के लिए तरक का इस्तिमाल करते हैं तो हम दो टुकड़े करने की कोशिश करते हैं हम दुनिया को एक करने की समानता और आत्मग्यान की बात करते हैं और सब कुछ तर्क से करना चाहते हैं, ये ऐसा है, जैसे चाकू का सिलाई के लिए इस्तिमाल करना, अगर आप चाकू से कुछ सिलेंगे, तो आप उसके टुकडे कर देंगे, तो हम ये देख रहे हैं कि हम किसी चीज के बारे में जितना ज्यादा ग्याने कठा करते हैं, गलत रहने का औजार है, अगर आप में चीजों में फर्क करने का तर्क नहीं होता, तो आप इस धर्ती पर जिन्दा नहीं रह पाते, ये बहुत ही जरूरी है, लेकिन ये सिर्फ आपको जिन्दा रख सकता है, पर ये तब तक काम नहीं कर सकता, जब तक कुछ मात्रा में अगर आपकी सारी यादाश्ट मिटा दी जाए, तो इससे फरक नहीं पड़ता कि आपका बहुत एक स्तर कितना है, अगर आपकी सारी यादाश्ट चली जाए, तो आप अचानक मूर्ख लगने लगेंगे, आप शायद तब भी बुधिमान हो, पर आप मूर्ख लगने लग गाउं का बच्चा मूर्ख लगता है, लेकिन आप उन्हें वास्तविक स्थिती में रखें, तो आप देखेंगे कि वो ज्यादा स्मार्ट निकलेंगे, क्यूंकि उनकी बुध्धी पूरी तरह से सक्रिया है, तो तरक तभी समझदार लगता है, जब आप उसे बहुत सी ज जानकारी का सहरा देते हैं, इसलिए information technology का इतना महत्व है, और हर कोई जानकारी को लेकर पागल हो रहा है, वो केवल वक्त बरबाद करने के लिए फोन में नहीं देखते रहते, उसकी वज़ा है कि सिर्फ उन्ही छोटी छोटी जानकारीयों के सहारे ही, वो अपने समाज मे समार्ट नजर आते हैं, सिर्फ जानकारी होने पर ही वो समार्ट नजर आते हैं, उसके बिना वो कुछ समार्ट नहीं कर सकते, मैं आपको एक उधारन देता हूं, हमारे यहां दो तरह के स्कूल है, एक स्कूल आधनिक है और वहां 30 प्रतिशत बच्चे अमेरिका से भारत प संस्क्रित और अंग्रेजी भाषाएं सिखाते हैं, उनको किसी तरह का शैक्षिक ज्यान नहीं दिया जाता, यह कुछ साल पहले की बात है, सारे छोटे बच्चे हाथ दोने के लिए भागे, नल इतनी उचाई पर है, छे से साथ साल के बच्चे वहां तक पहुंच नहीं प जिस पर चढ़कर वो हाथ दोएंगे, और यह दूसरे बच्चे दोड़े, बड़े बच्चे नीचे जुके, छोटे बच्चे उन पर चढ़े और हाथ दोकर भाग गए, तो आजकल तरक को बहुत ज्यादा महत्व दिया जाता है, और बुद्धी के दूसरे आयामों को बि इगो समझते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है, अहंकार मतलब पहचान, आपकी पहचान के साधार पर बनी है, क्यूंकि तरक मुख्य रूप से उस पहचान की रक्षा करने का साधन है, जो आपने अपने लिए बनाई है, अगर मैं कहता हूँ कि मैं भारती हूँ, तो अचानक मेरा तरक मुझ में वैसे विचार पैदा करेगा, मुझ में इसके लिए जीने और मरने की इच्छा होगी, अगर आप बस एक कपड़े का टुकड़ा लोगों को दिखाएं, मेरा मतलब जंडा, तो लोगों की आँखों में आंसू आ जाएंगे, ये सिर्फ एक पहचान है, अगर और वो कहीं और रह रहे होते, और आप वहां का जंडा दिखाते, तब भी यही होता, भारत और पाकिस्तान में ये आसानी से नजर आता है, क्यूंकि ये एक ही देश था, पर अचानक किसी ने रेखा खीच दी, और सारी भावनाएं जैसे काम करती हैं, वो अधवुत है, सि विश्चे तरीका मतलब, मान लीजे आप सिर्फ इस एक व्यक्ति, यानि मैं के रूप में अपनी पहचान बनाते हैं, तो आपकी बुद्धी हर वक्त सिर्फ आपका बचाव करने का प्रयास करेगी, हर वक्त बस यही करेगी, अब अगर मैं ये कहूं कि मेरा परिवार मेरी पहचान हैं, तो आपकी बुद्धी उसका बचाव करने की पूरी कोशिश करेगी, ये समोधाय, जाती, धर्म, देश, कुछ भी हो सकता है, हमने जाती, धर्म और देश के नाम पर कितने ऐसे कारे किये हैं, जो बिलकुल मूर्खता पूर्ण और अमानवी हैं, लेकिन हम उन उसे पकड़ता है, वो पहचान है, आप मुझे बताईए, चाकू के काम करने के लिए ये जरूरी है कि चाकू तेज हो, लेकिन चाकू से विनाश होगा या विकास, ये उस हाथ पर निर्भर करता है, जिसने उसे पकड़ा है, है ना, लेकिन आजकल हमारे समाज में, हमारी दुनिया में, हाथ के विकास के लिए कुछ भी नहीं किया जा रहा, हम अपनी छोटी से छोटी पहचाने बनाते जा रहे हैं, इस से हर हाल में अश्चान्ती ही होगी, मनुश्य के भीतर भी और बाहर की दुनिया में भी, कोई और रास्ता नहीं है, प्राचीन काल से ही, असीम के आधार पर पहचान बनने से पहले शिक्षा बिलकुल नहीं दी जानी चाहिए, सिर्फ पहचान स्थापित होने के बाद ही शिक्षा होनी चाहिए, क्यूंकि सही तरह की पहचान की बिना शिक्षा बिनाशकारी हो जाती है, क्यूंकि आपके पास एक सीमित पहचान ह ये मेरा देश है, वो आपका देश है, ये मेरा धर्म है, वो आपका, ऐसा ही होता है। पहचान का विकास किये बिना ही हम चाकू को तेज बना रहे हैं। हमारा हाथ अस्थिर है। पर हम चाकू को तेज बना रहे हैं और यादधाश्ट से उसे शक्तिशाली बना रहे हैं। तो मन के अगले आयाम को मनस कहते हैं ये यादाश्ट का संग्रह है यहाँ यादाश्ट के आठ आयाम है इसमें पंच तत्वों की यादाश्ट परमानू के स्थर पर यादाश्ट विकास संबंधी यादाश्ट कर्मों की यादाश्ट सचेतन की यादाश्ट, अचेतन की यादाश्ट, सपश्ट यादाश्ट, असपश्ट यादाश्ट ऐसी ही यादाश्ट की कई सारी अवस्थाएं हैं जैसे हमने पहले ही चर्चा की थी इस शरीर में हर उस चीज की यादाश्ट है जो इस ग्रह पर हुई है अगर हम परियाप ध्यान दें तो हम सिर्फ इसे देख कर ही जान सकते हैं कि जीवन का विकास कैसे हुआ है सिर्फ डेड़ सो साल पहले चार्ल्स डाविन ने इस ग्रह के जीवन का अध्यायन किया और जीवन के विकास के बारे में बताया था लेकिन आधियोगी ने पंदरा हजार साल पहले ही इसके बारे में बात की थी उन्होंने पहले ही कहा था लगबग हर भारतिये ये जानता है लेकिन सचेत नहीं दस अवतार हैं आप यह सब काफी पढ़ रहे होंगे पहला आफतार मचली या पानी के जीव फिर जल स्थल चर जीव फिर स्तंधारी जीव फिर आधा मनुष्य आधा जानबर फिर बौना मानव फिर पूर्ण विक्सित लेकिन क्रोधी मानव फिर शांती पूर्ण मानव फिर प्रेम मानव उसके बाद ध्यान मानव और आखिर म दिव्यदर्शी मानव होने की माननेता है। ये किसी एक आदमी की कहानी नहीं है। ये इस ग्रह के जीवन के विकास की कहानी है। तो 15,000 साल पहले, किसी ने ये माइक्रोस्कोप से देखकर नहीं, बलकि अपने भीतर देखकर बताया था। क्योंकि विकास की पूरी कहानी यहां लिखी है। योग विग्यान इसी पर केंद्रित है, कि याददाश्ट के अलग-अलग आयामों को कैसे सक्रिय करें। क्योंकि अगर आपकी याददाश्ट सीमित है, तो आप हर हाल में बचकाने काम करेंगे। अगर आपका तर्क बहुत ज्यादा काबिल हो जाता है, तो यह बहुत जरूरी है कि आपकी पहचान ब्रह्मांडिय हो, असीमित पहचान हो, और आपकी यादश्ट इस तरह से विक्सित हो, कि उसके सारे आयाम सक्रिय हो। यह तीनों एक निश्चित तरीके से काम करते हैं। कुछ लोगों ने इसे खास तरीकों से विक्सित किया है, लेकिन ज्यादतर यह अस्थ व्यस्थ ही हो रहा है। तर्क बहुत ज्यादा है और बाकी चीजों को बहुत कम महत्व दिया जा रहा है। बुद्धी के चौथे आयाम को चित कहते हैं। यह बुद्धी का वो आयाम है जो यादाश से प्रभावित नहीं होता। हमें समझना चाहिए कि हम अभी जैसे हैं वो सिर्फ हमारी यादाश्थ की वज़े से। चाहे वो हमारी त्वचा का रंग हो या हमारी पहचान किस रूप में हैं। हम पुरुष हैं या स्त्री सब कुछ यादाश्थ तै करती है। हमारे अंदर जो यादाश्थ मौजूद है वही सारे पहलु तै करती। मैं एक मनश्य हूँ या कोई और प्राणी ये भी यादाश्थ तै करती है। यादाश्थ एक अदभुत संभावना है लेकिन वो एक रुकावट और एक सीमा भी है। जिसे अब मैं और आप कहते हैं उनके बीच की सीमा भी सिर्फ यादाश्थ ही है। जो मुझे अपने सिस्टम में याद है और जो आपको अपने सिस्टम में याद है वही सीमा है। तो यादाश्थ एक सीमा भी है और जितने भी रूप हुए हैं उनका आधार भी। एक निश्चित यादाश्ट है, जो कई तरह के धांचे बनाती हैं, वो धांचे फिर भौतिक रूप लेते हैं। हम अभी जिस तरह हैं और जैसा हमने रूप लिया है, वो उस बुन्यादी यादाश्ट की वज़े से ही है। ये यादाश्ट कभी ब्रह्मित नहीं हुई, मान लीजे आप और एक गाये रोज आम खाना शुरू करते हैं। तो ऐसा कभी नहीं हुआ कि किसी दिन सैयोग से या यादाश्ट की भूल से गाये मनुश्य बन गई हो या आप गाये बन गई हो। आप दोनों एक ही तरह का भोजन खाएं, लेकिन ऐसा कभी नहीं होगा क्योंकि यादाश्ट बहुत मजबूती से स्थापित है और ये कई सतरों पर है। हम यादाश्ट के आठ अलग आयामों की बात कर रहे हैं। लेकिन चित में कोई यादाश नहीं होती, यादाश नहीं है तो सीमा भी नहीं है। वो बुध्धी जिसके कोई सीमा नहीं है। योग संस्कृति में इसे शरार्ती तरीके से व्यक्त किया गया है। हम कहते हैं अगर आप चित को स्पर्ष कर लें तो ईश्वर आपके गुलाम बन जाएंगे, क्यूंकि अगर आपकी बुद्धी असीमित है तो सब कुछ आपकी पहुंच में होगा, यह बहुत महत्वपूर्ण है, क्यूंकि आपको समझना चाहिए कि ऐसा पहली बार हुआ है, पहली बार हमारी जीवित रहने की प्रक्रिया इतने बहतरीन तरीके से व्यवस्तित है, पहली बार मनुश्यों के पास इतना समय है कि वो चीजों पर ध्यान दे सकें, वरना भोजन का प्रबंध करने में ही 24 घंटे लग जाये करते थे, संपन्न समाजों में हम फिर से वही पुरानी चीजें कर रहे हैं, जैसे कि आपने बताया मॉन्टाना में किसी को तीन काम करने पड़ते हैं, जब यहां इतनी सारी जमीन है, तो आपको भोजन के लिए काम पर जाने की क्या ज़रूरत है, क्यूंकि आपको भोजन वालमार्ट से खरीदना है, मेरा मतलब हमने सा जीवन चलाने के लिए उधारन के लिए आज आप सूपर स्टोर जाएं, जो भी आपकी एक साल की जरूरत हो, वो सारी चीजे खरीद लें और एक साल तक घर से बाहर ना निकलें, यह संभव है, ऐसा पहले कभी संभव नहीं था, अगर आपको आज सुबह के लिए पानी च जीवन के गहरे आयामों को खोजें